Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे कक्षा एक से कक्षा दो के विषय गणित के कॉन्वेजीनियस क्विज का कंप्लीट सॉल्यूशन। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करेंगे। यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए चित्र में लुप्त चिन्ह को ज्ञात कीजिए। यहाँ एक चित्र दे रखा है, यहाँ हमें लुप्त चिन्ह को ज्ञात करना है। तो यहाँ बेसिकली हमें देखना है कि क्या दे रखा है। तो यहाँ जैसे चार लोटस दे रखे हैं, नेक्स्ट पिक्चर में दो लोटस हैं, तो चार में से जब दो को सब्ट्रैक्ट किया है तो हमारे पास में बचा है यहाँ पर दो। तो सब्ट्रैक्ट के लिए क्या लिख देंगे यहाँ, ऑप्शन सेकंड माइनस का चिन्ह लगा देंगे बीच में। चार माइनस दो बराबर हो जाएगा दो। सेकंड है, दिए गए चित्र में लुप्त चिन्ह को ज्ञात कीजिए। अब यहाँ आपको दिया गया चित्र है जिसमें लुप्त चिन्ह को ज्ञात करना है। जैसे यहाँ सात टोटल फ्लावर दे रखे हैं, यहाँ माइनस दो लिख रखा है, ठीक है, तो यहाँ बराबर लिख रखा है पाँच। तो यहाँ बराबर क्या आ जाएगा, जो क्वेश्चन मार्क है इसके स्थान पर क्या आ जाएगा, बराबर, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा इक्वल टू का साइन हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड को करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, ऊपर दिए गए चित्र में सही विकल्प कौन सा है। तो विकल्प देखते हैं, छः माइनस तीन, तो यहाँ सही विकल्प हो जाएगा six minus three equal to बच जाएगा हमारे पास में थ्री। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट में है, यदि प्रियतम ने सिक्स स्ट्रॉबेरी खाई है तो कटोरे में बची स्ट्रॉबेरी की संख्या को ज्ञात करने के लिए सही विकल्प की पहचान कीजिए। तो यहाँ छः जब खा लेता है प्रियतम स्ट्रॉबेरी को तो हमारे पास में क्या बचेगा, पहले तो ये देखेंगे। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः खाने पर बची है यहाँ पर तीन। अब तीन कैसे आएगा, nine minus six, nine plus six, nine into six, nine divided by six. तो यहाँ ऑप्शन हो जाएगा first correct, nine minus six equal to three हो जाएगा। नेक्स्ट है, बेली को फाइव गणित समस्याओं, बेली को पाँच गणित समस्याओं को हल करना होगा। उसने कल दो समस्याओं को हल किया और आज एक समस्या, कितनी समस्या बाकी है? तो यहाँ दो और एक समस्या तीन हो गई, पाँच में से तीन समस्या हल कर दी गई हैं तो पाँच माइनस दो कर देंगे, अब दो समस्याएं बाकी हैं। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट सिक्स्थ क्वेश्चन है, कार्तिक ने अपनी माँ से पाँच रुपये और अपने पिता से दो रुपये लिए और टॉफ़ियों पर तीन रुपये खर्च किए। पहले तो देखेंगे टोटल कितने रुपए हो गए कार्तिक के पास, दो रुपये और पाँच रुपये सात रुपये। अब उनमें से टॉफ़ियों पर तीन रुपये खर्च कर दिए तो सात माइनस तीन बच गए चार। कार्तिक के पास बची हुई राशि कितनी हो गई, सात माइनस तीन चार।
नेक्स्ट सेवेंथ क्वेश्चन है, अड़सठ से छत्तीस कम का मान क्या है? अड़सठ से छत्तीस कम यानी अड़सठ में से छत्तीस घटा देंगे तो यहाँ अड़सठ में से जब छत्तीस को घटा देंगे तो हमारे पास में आंसर बचेगा बत्तीस। तो यहाँ जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा थर्ड। एट्थ क्वेश्चन है, नाइन्टी नाइन, निन्यानवे से चौवालीस कम का मान क्या है? निन्यानवे से चौवालीस कम का मान हो जाएगा पचपन। निन्यानवे माइनस चौवालीस कर देंगे तो यहाँ पचपन बच जाएगा। तो ये था कक्षा दो व कक्षा एक के विषय गणित के क्विज अभ्यास का कंप्लीट सॉल्यूशन। इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेट और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।